नमस्कार दोस्तों, मैं Geetanjli आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel Geetanjali's recipes में। दोस्तों, गर्मियों में आमतौर पर खाई जाने वाली kaddu ki sabzi को ख़ास तौर पर त्योहारों के मौसम में खाया जाता है। और अगर बात भंडारे की बिना लहसुन और प्याज वाली कद्दू की खट्टी मीठी सब्जी की हो तो बात ही क्या है, जिसे पूरी और पराठे के साथ खाने का अपना ही मज़ा है। कद्दू की यह सब्जी खाने में स्वादिष्ट होने के साथ साथ सेहत के लिए फ़ायदेमंद है और झटपट बनने वाली इस kaddu ki sabzi को बनाना भी बहुत आसान है। तो आइए हम भी बिना प्याज और लहसुन की भंडारे वाली कद्दू की खट्टी मीठी सब्जी बनाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप पहली बार मेरे YouTube channel पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और bell icon को ज़रूर दबाइए ताकि मेरी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। सबसे पहले हम एक बर्तन में एक करछी तेल गरम कर लेंगे। तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच मेथी दाना और आधा चम्मच सौंफ डालकर तड़कने देंगे। साबुत मसाले तड़कने लग गए हैं। अब इसमें कद्दू के टुकड़ों को डालेंगे। यहाँ हमने आधा किलो कद्दू लिया है, जिसको छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। हम एक से दो मिनट तक कद्दू के टुकड़ों को तेल में हल्का सा फ्राई करेंगे। दो मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालकर सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें आधा चम्मच से थोड़ा सा कम सौंफ पाउडर डालेंगे और उसके साथ ही थोड़ा सा हींग पाउडर, आधा चम्मच आमचूर पाउडर और अदरक और मिर्च का पेस्ट डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने यहाँ एक से डेढ़ इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है और दो से तीन हरी मिर्चें लिए हैं, जिनका हमने पेस्ट बना लिया था। अगर आप चाहें तो इसे कूटकर या बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। मसाले और कद्दू अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि मसाले जल ना पाएँ और कद्दू भी अच्छे से पक जाए।
अब हम इसमें आधा चम्मच कसूरी मेथी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढककर मीडियम फ्लेम पर 15 से 20 मिनट तक पकने देंगे। 20 मिनट हो गए हैं, आइए ढक्कन हटाकर देखते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आया है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब हम इसमें एक से डेढ़ चम्मच चीनी डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और बस अब इसे एक मिनट तक और पकाएंगे। कद्दू की खट्टी मीठी भंडारे वाली सब्जी बनकर तैयार है। अब हम इस पर धनिया डालकर फ्लेम को ऑफ कर देंगे और आखिर में एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डालकर इसे पाँच मिनट के लिए ढककर रख देंगे और पाँच मिनट बाद अच्छे से मिक्स करके सर्व करेंगे। आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस recipe को आप भी ट्राई कीजिएगा। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा और bell icon को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thanks for watching video.